हे नमस्कार दोस्तों, मैं deepak kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth पे। गाइस, बड़े दिनों से हमारी learning वाली वीडियोस पे स्टॉप लगा हुआ था, तो मैंने कहा चलो यार learning वाली वीडियोस आप लोगों के लिए बनाते हैं और चीज़ें और भी ज़्यादा सिखाते हैं। live में तो आप, आप लोग ऑब्वियसली बात है बहुत सारी चीज़ें सीखते हो, बट अगर छोटे-छोटे वीडियोज़ में क्लिप्स में आपको लर्निंग्स मिले कि आप रिवाइज़ कर पाओ, रिपीट कर पाओ, क्योंकि live छः घंटे का होता है, एक लर्निंग पॉइंट अगर बीच में कहीं बोला गया है तो वो आपको ढूंढ कर नहीं मिलेगा। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे कुछ learning वाले वीडियोज़ प्लान किए हैं कि अब मैं थोड़ा सा बनाया करूँगा। तो अभी अगर हम बात करें, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो फेक ब्रेकआउट्स के ऊपर है। कोई ब्रेकआउट होता है, आपने बाइंग किया और एकदम से वो रिवर्स हो जाता है। जैसे यहाँ पे अगर हम देखेंगे, यहाँ पे अगर कल का ही दिन है ये अप्रॉक्स, ये अगर हम देखें तो नाइनटीन्थ जून का कल का दिन है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लिया बाजार ने, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया बाजार में, इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ अच्छे खासे कैंडल से, बड़ा कैंडल है। तो उसके बाद सेकंड कैंडल में ही देखिए मार्केट सीधा नीचे की तरफ आ गया है। अब दो तीन चीज़ें यहाँ पे नोट करने वाले होंगी। सबसे पहले ब्रेकआउट्स के तरीके आप समझ लीजिए, ब्रेकआउट्स कितने तरह की होती हैं और किस तरीके से ब्रेकआउट्स होते हैं। तो यहाँ पे समझ लीजिए कि ये रेजिस्टेंस है हमारे पास, प्राइस ने क्या किया, ऊपर की तरफ यहाँ पे हिट किया, रेजिस्टेंस लिया है, नीचे की तरफ आया है। अब ये ब्रेकआउट कर रहा है, यहाँ से प्राइस सीधा ऐसे ब्रेकआउट किया, तो ये बेसिकली एक मोमेंटम ब्रेकआउट है। यहाँ पे आप समझिए कि अगर आप यहाँ पे एंट्री करोगे, यहाँ पे मान लीजिए कैंडल ने क्लोजिंग दिया या यहाँ पे कैंडल ने क्लोजिंग दिया, आप अगर यहाँ पे एंट्री कर रहे हो ना, तो आपको क्या करना है, आपको स्टॉप लॉस जो लगेगा यहाँ कहीं बहुत दूर लगेगा, बहुत बड़ा स्टॉप लॉस बन रहा है। मिड में कहीं अगर लगाओगे तो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। इस कंडीशन में आपको रिट्रेसमेंट का वेट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि रिट्रेसमेंट अगर नहीं आएगा तो फिर आपका नुकसान होने की संभावनाएं बढ़ सकती है। मान लीजिए फिर से हम चलते हैं यहीं पे जो हमारा लास्ट वाला यानी कल वाला था ब्रेकआउट, यहाँ पे अगर देखेंगे एग्जैक्टली कुछ इस तरह का ही चीज़ हुआ है कि ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद सीधा मार्केट नीचे की तरफ आ गया है। बट यहाँ पे जो कैंडल है वो काफ़ी बड़ा हंड्रेड पॉइंट का कैंडल है, तो ब्रेकआउट कैंडल्स हम कंसीडर कर सकते हैं फोर्टी पॉइंट फिफ्टी पॉइंट तक का हो, ठीक है, पर हंड्रेड पॉइंट या हंड्रेड पॉइंट अबव जाता है banknifty में, तो खास करके ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं दिक्कत वाली संभावनाएं क्रिएट करता है। तो यहाँ पे हम रिट्रेसमेंट का वेट कर सकते हैं, मिनिमम फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट के बाद नेक्स्ट कैंडल बनना चाहिए। रिट्रेसमेंट ऐसा नहीं है कि मार्केट गिर रहा है, गिर रहा है, गिरते हुए छुरी को, गिरते हुए चाकू को पकड़ रहे हैं। क्लोजिंग देखना जरूरी है कि क्लोजिंग कहाँ आ रहा है, इस लाइन के ब्रेकआउट लाइन के ऊपर ही क्लोज कर रहा है कैंडल या ब्रेकआउट लाइन के नीचे क्लोज कर रहा है कैंडल, ये थोड़ा सा देखना जरूरी है फाइव मिनट पे। एक चीज़ और आपको यहाँ पे माइंड में रखने की ज़रूरत पड़ेगी। मान लीजिए अब यहाँ पे ये जो ब्रेकआउट हो रहा है ये कहाँ पर हो रहा है, यहाँ से अगर हम देखेंगे ऊपर स्टॉप से, यहाँ से मैं एक रिट्रेसमेंट फिब रिट्रेसमेंट मार्क करूँगा। बाई the way अगर आपने फिब रिट्रेसमेंट का वीडियो नहीं देखा है तो हमारे, मैं आपको आई बटन में भी डाल दे रहा हूँ और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दे रहा हूँ। एक घंटे से ज़्यादा बड़ा हमारा फिब रिट्रेसमेंट का वीडियो है। हमारा पेड हमारे एप्लीकेशन में भी आपको फेवरेट रिट्रेसमेंट की क्लासेस मिल जाएंगी, आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए this is the fifty percent area, यहाँ पे जस्ट फिफ्टी परसेंट का एरिया है रिट्रेसमेंट का। अब एक चीज़ समझिए आप, अगर यहाँ पे बगल में ही फिफ्टी परसेंट का एरिया है, अगर आपने यहाँ पे ट्रेड ले भी लिया, अगर मान लीजिए मैंने कहा चलो ठीक है हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस आप सह लोगे, यहाँ पे आपने ले लिया, तो यहाँ से यहाँ तक के लिए ही टारगेट के लिए ट्रेड करोगे क्या? फिफ्टी परसेंट के एरिया पे तो रिजेक्शन लेते ही लेता है बाजार, बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं फिफ्टी परसेंट से गोल्डन रेशियो के बीच में मार्केट रिजेक्शन लेगा, ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो तीस चालीस पॉइंट का टारगेट लेने के लिए हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना कहीं ना कहीं चीज़ें सही नहीं है। तो एक यहाँ पे ये रीज़न था, इसके वजह से रिट्रेसमेंट हो गया। तो अभी आप क्या देख सकते हो, अगर ब्रेकआउट हो रहा है, ब्रेकआउट कैंडल क्लोज हो गया, उसके ऊपर या आसपास जस्ट कहीं स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस तो नहीं है। अभी मैं इससे पहले कहा था कि ब्रेकआउट जो हो रहा है वो हो कहाँ पे रहा है, तो फिफ्टी परसेंट यानी कि मिड में जो पूरा का पूरा ट्रेंड आया उस ट्रेंड के मिड में हो रहा है। तो मिड में जब ब्रेकआउट्स होंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको 15 मिनट के कैंडल्स का वॉच करना पड़ेगा। देखिए टॉप ब्रेकआउट हो रहा है, लो ब्रेकडाउन हो रहा है, या प्रीवियस डे का लो एंड हाई ब्रेकडाउन हो रहा है, मल्टीपल टाइम टेस्टेड है लेवल्स, वो ब्रेकडाउन हो रहे हैं, वो चीज़ें समझ में आती है। फाइव मिनट के क्लोजिंग पे आप कर लोगे। लेकिन मिड में अगर पूरे डे के मिड में कहीं ब्रेकआउट हो रहा है तो वहाँ पे कंफर्मेशन जरूरी है, मल्टीपल कंफर्मेशन चाहिए हमें। एक तो ऊपर कोई रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए। सेकंड क्या है, आपका जो ब्रेकआउट हुआ या तो फिफ्टीन मिनट में क्लोजिंग दे आपको, या फिर रिट्रेसमेंट डन करे। मतलब अगर मान लीजिए ये कैंडल एग्जांपल लेते हैं फिफ्टीन मिनट का ही है, तो रिट्रेसमेंट की ज़रूरत नहीं है। बट अगर फाइव मिनट पे हम चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर रिट्रेसमेंट होके वापस ये हाई ब्रेकआउट होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं मिड में अगर डे के हो रहा है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि मल्टीपल टाइम टेस्टेड लेवल्स हैं या पुराने लेवल्स हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग है, वहाँ पे फाइव मिनट पे चल जाता है। लेकिन डे के मिड में या कहीं नया सपोर्ट या नया रेजिस्टेंस है या रिट्रेसमेंट लेवल है किसी एरिया का, तो वहाँ पर हो सकता है ज़्यादा चांसेस रिट्रेसमेंट करके मार्केट अपने ट्रेंड में ही आए, क्योंकि ट्रेंड क्या है, प्रीवियस ट्रेंड को आपको आइडेंटिफाई करना है। यहाँ प्रीवियस ट्रेंड है डाउन साइड का, तो यहाँ पे अगर हम रिवर्सल ट्रेड प्लान कर रहे हैं तो ये रिट्रेसमेंट एरिया है, यहाँ से ब्रेकआउट कर रहा है तो थोड़े से कन्फर्मेशन की हमें जरूरत पड़ेगी। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको एक बार लेकर चलते हैं और दिखाते हैं यहाँ पे क्या पंद्रह मिनट में यहाँ पे कैंडल की क्लोजिंग हुई थी। तो यहाँ पे 15 मिनट का टाइम फ्रेम है और आप देख पा रहे हो 15 मिनट में कोई भी कैंडल की क्लोजिंग नहीं हुई है और मार्केट जो है नीचे की तरफ आ गया। बहुत सारे लोग कल यहाँ पे ट्रैप हुए थे, इवन हम live में अपने बिल्कुल भी मना कर रहे थे कि भाई यहाँ पर ट्रेड नहीं लेना है। लॉजिक क्या था, क्योंकि टारगेट नहीं है ना, फिफ्टी परसेंट का रेंज या फिर जीरो पॉइंट एट का रेंज अगर हम रखते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स एट का रेंज रखते हैं, तो चालीस से पचास पॉइंट का टारगेट, उसके अगेंस्ट हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस, तो हम one is one is to zero point five थोड़ी करेंगे, minimum one is to one, one is to one point five और टू के अराउंड का हमारा टारगेट होना चाहिए। यानी गंवाने के लिए जितना है, आने के लिए उससे थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए, वरना क्या होगा अल्टीमेटली हम लॉस में रहेंगे। तो इस तरह के बहुत सारे एरियाज आप देख सकते हो। अभी आपको याद होगा आज से अप्रोक्स दो तीन महीने पहले सिलिकॉन वैली वाला जब न्यूज़ आया था, फोर्टी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड का शायद लेवल था, मार्केट लगातार पिछले बहुत ज़्यादा दिनों से वहाँ पे सर्वाइव कर रहा था, रुक रहा था। अप्रॉक्स अप्रॉक्स पाँच सात दिनों से एक रेंज बनाया था मार्केट ने, उस रेंज का ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट करने के तुरंत बाद रेड कैंडल बना है और रेड कैंडल में एक शार्प सेलिंग हमें देखने को मिल गई। मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे आ गया था और अप्रॉक्स अप्रॉक्स छः सौ सात सौ पॉइंट नीचे गिरा था मार्केट। तो अगर fake breakout में आप ट्रैप बाई चांस हो भी गए, देखो हंड्रेड परसेंट अवॉइड करना पॉसिबिलिटीज़ नहीं है, हंड्रेड परसेंट आप अवॉइड नहीं कर सकते, बट बाई चांस आप fake breakout में ट्रैप हो गए हो तो जब ब्रेकआउट फेलियर हो रहा है ना, वो एक अपॉर्चुनिटी है। वहाँ पे आपको सैड नहीं होके जो लॉस है उसका दुख ना मना के फटाफट से उस लॉस को रिकवर करने के लिए या और प्रॉफिट बनाने के लिए आपको सोचना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या होगा, रिवर्सल ट्रेड प्लान करने पड़ेंगे। आप मेरा व्लॉग देखना कल का, फिन निफ्टी में मैंने ट्रेड किया था। यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर को मैं बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी मानता हूँ। यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर हुआ। अब देखिए एक चीज़ बड़े ध्यान से समझिएगा, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे बाय कर लिया होगा या कोई एक लेवल है, मैं इसको अगर ना ना भी देखूँ, इसको अगर हटा दूँ मैं, कोई एक लेवल है मार्क मार्क कर लेते हैं, इसको एक बार डिलीट करता हूँ मैं। एग्जैक्टली ये कोई लेवल है और इस लेवल का ब्रेकआउट हो रहा है, बड़े दिनों से इसके बीच में मार्केट था, तो यहाँ पे यहाँ इस तरह से मार्केट चल रहा था और यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। देखिए ये जो डिप्स है, ये डिप, ये डिप, ये डिप, ये डिप, सब में बाइंग हो रही है। यहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है, यहाँ पे भी बहुत सारे बायर्स आए हैं। इन सब का स्टॉप लॉस कहाँ रहेगा, जनरल सी बात है, सबने अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं लगा देना है लास्ट विंग पे। अब अगर तो मार्केट चल पड़ा ऊपर तो ठीक है, लेकिन अगर ब्रेकआउट फेलियर हो रहा है तो इन लोगों का स्टॉप लॉस सेट होगा। जो बायर्स थे, बायर्स अपना अगर पोजीशन उनको स्क्वायर ऑफ करना है तो क्या करेंगे, ओब्वियसली बात है वो सेल करेंगे और सेलिंग का प्रेशर आएगा, जिसे लॉन्ग अनवाइंडिंग कहते हैं। मार्केट एकदम से शार्प सेलिंग दिखा सकता है। तो कहीं भी अगर आप देखोगे इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट या फिर कोई ब्रेकआउट फेलियर हो रहा है तो उसके अगेंस्ट में थोड़ा सा ट्रेंड हमें जरूर मिल जाता है। तो वहाँ पे बहुत सारे लोग अपना रिस्क मैनेजमेंट करते हुए डबल क्वांटिटी में ट्रेड कर लेते हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रेड करते हैं। तो कल मैंने भी इसी जगह पे एग्जैक्टली जैसे ही ब्रेकआउट फेलियर हुआ, क्योंकि ब्रेकआउट पर ट्रेड करना तो मेरा रीज़न नहीं बन रहा था, फिफ्टी परसेंट का लेवल ऊपर था, बट यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर पे मैंने ट्रेड किया, पुट में बहुत शानदार पैसा बना है। इस तरीके से बहुत सारे लेवल्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर मैं कंसोलिडेशन आपको दिखाऊं, थोड़ा सा पीछे चलते हैं हम, और ये कंसोलिडेशन था, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे हम चल पड़ेंगे और यहाँ पे मैं जस्ट मार्क करता हूँ। यस, ये अगर आप ये देखोगे ये एक बहुत बढ़िया कंसोलिडेशन एरिया था और यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, ब्रेकआउट किया ऊपर की तरफ। यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट किया ऊपर की तरफ और बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रैप हुए होंगे। मार्केट जैसे ही खुला, क्योंकि यहाँ पे अभी आपको दिख रहा है कि रेड कैंडल, बट जब मार्केट खुलेगा आगे देखने के लिए कुछ नहीं रहेगा ना। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं सॉरी अलर्ट नहीं, यहाँ पे मैं अगर रिप्ले लगाऊँ और मैं इसको बंद करूँ, यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे बॉक्स दिख रहा है और बॉक्स का अगर ब्रेकआउट होगा अच्छा खासा आपको पैसा दे सकता है, मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए आपको पता है। अब अगर मार्केट ओपन हो रहा है, यहाँ पे मैं वन मिनट का टाइम फ्रेम या फिर फाइव मिनट का टाइम फ्रेम लगाऊँ और अगर मार्केट की ओपनिंग का मैं वेट करूँ, जैसे यहाँ पे वन एक्स में करके मैं इसको प्ले करता हूँ, तो यहाँ पे आप देखोगे मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के से होते ही एक बार खुला कितना बड़ा गैप अप है। वो बात अलग है कि एक बार गैप को फिल कर दिया है, लेकिन इतना बड़ा गैप अप खुला, बहुत सारे लोग ऐसे ट्रैप में फंस जाते हैं कि इतना बड़ा गैप खुल रहा है तो सीधा ऊपर जाना चाहिए मार्केट, वहाँ पे कॉल वगैरह बाय करने लग जाते हैं और मार्केट ने देखिए नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दिया। तो मार्केट यहाँ पर भी एक ट्रैप करके लोगों को नीचे की तरफ आया है। तो कहने का तात्पर्य यही है कि मार्केट इजी मनी किसी को देगा नहीं, मार्केट थोड़ा सा अपना दिमाग लगाएगा और लोगों को ट्रैप करेगा, ट्रैप करने के बाद फिर से पैसा देगा। अभी यहाँ पे देखिए कितनी शानदार तरीके से ब्रेकडाउन हुआ, रिट्रेसमेंट हुआ है। रिट्रेसमेंट के बाद फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में मार्केट स्लो एंड स्टेडी बहुत अच्छा खासा नीचे आ गया है। एक बार भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लोगों का हिट नहीं करवाया। लेकिन कंसोलिडेशन की अगर हम बात करें, बहुत तगड़ा कंसोलिडेशन यहाँ पे बना हुआ था। इवन यहाँ पे एक बार ब्रेकआउट करने की कोशिश भी किया था, लेकिन ब्रेकआउट फेलियर। तो यहाँ पे जब ब्रेकआउट फेलियर हो तो यहाँ पे भी एक ट्रेंड हमें छोटा सा देखिए बड़े ध्यान से मिल गया है और उसके बाद यहाँ पे बहुत शानदार ट्रेंड मिला। इस तरह से बहुत सारे एग्जांपल्स आप खुद ढूंढ सकते हो। बस आपको क्या करना है, मार्केट अगर बंद हो गया है या मार्केट में बैठे हो, कोई ट्रेड नहीं चल रहा है, जस्ट आपको बैक टेस्टिंग करनी है, पीछे के चार्ट्स देखना है। देखिए हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ना चीज़ें फीड हो जाती हैं। होता क्या है, अगर आपको कोई सिनेरियो अभी इस समय पे दिख रहा है तो आपको लॉजिक की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके अंदर से एक वाइब आ जाएगी, आपको अंदर से चीज़ें समझ में आने लगेगी कि यहाँ से मार्केट गिर सकता है। क्यों गिर सकता है अगर आप खुद से पूछोगे तो शायद वो आपको भी नहीं पता होगा, क्योंकि वो आपके सबकॉन्शियस माइंड को पता है। जब सबकॉन्शियस माइंड हमारे चार्ट्स देखता है, हमारे सिनेरियोज देखता है, तो उसके कैमरे में समझ लीजिए एक इमेज बन जाती है और प्रतिबिंब उसके पास रह जाता है। जब वो सेम चीज़ें दोहराई जाती है तो उसको एक मैसेज जाता है कि कहीं ना कहीं ये चीज़ पहले देखा हुआ है और देखा था तो इस समय ऐसा हुआ था। मान लीजिए आप बहुत दिनों के बाद कोई गली से गुजर रहे हो और उसके अप्रॉक्स अप्रॉक्स दो साल के पहले भी उस गली से एक बार गुजरे थे, तो आपको देख के लगेगा यार यह देखा हुआ है, और उस समय पे जो चीज़ें वहाँ पे हुई होंगी आप सोचोगे कि ऐसा फिर यहाँ पे भी हो सकता है। कुछ इस तरह का सिनेरियो बनता है। तो ये बहुत बड़ा लॉजिक है, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ये चीज़ें आपके साथ नहीं होंगी। लोग मेरे से पूछते हैं सर आपको कैसे पता लग जाता है ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे चला जाएगा, कैसे आपको वाइब्स आती है? आप कहते हो ये वाइब्स आ रही है मुझे, यहाँ से ऊपर ही जाएगा मार्केट। तो यही चीज़ें बेसिकली मेन सारी चीज़ें यही होती हैं कि मैं बहुत ज़्यादा बैक टेस्टिंग कर रहा हूँ, बहुत सारे चार्ट्स देख रहा हूँ। तो आप जितना समय दे सकते हो ना मार्केट को, समय दो, चार्ट्स देखो, उनके सिनेरियोज को समझो कि मार्केट हमेशा अपनी चीज़ों को रिपीट करता है, पुराना जैसा किया है एग्जैक्टली आगे जाके वैसी चीज़ें वो करता है। तो अगर आपको ये चीज़ें सीखनी है तो आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। तो अभी जो लॉजिक्स, जो चीज़ें आपको मैं समझाए हैं उसको आप नोट कर लिए होंगे। एक बार दोबारा से वीडियो को देखिएगा, अगर आपने कहीं स्किप करके वीडियो को देखा है तो ट्रस्ट में बहुत सारी लर्निंग मिलने वाली है। एक बार दोबारा से वीडियो को देखिएगा। अगर आपने हमारा एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया invest For Wealth, वहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज आपके लिए है अवेलेबल, उसको डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से। रेटिंग करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। ठीक हो गया?
हम्म ठीक है सही है।